प्रदेश में ब्लॉक कॉंग्रिस कमीटी की भैटे का योजिन किया गया जिसके अध्यक्ष था जिला कॉंग्रिस अध्यक्ष राजिंदर जार ने की। परचार के लिए मैदान में जाएंगे। पांच बिदान सभाक शेतरों में बनानी है उसके लिए हम ने टारगेट देड़ देजी है कि 20-30 तक सभी पांच के पांच बिदान सभाक शेतरों में इन रूज कमेटियों का गठन हो जाना चाहिए ये थो मेन अजेनर ये भी था इसके साथ जो मीटिंगों का दावर रही हर महीने होना जाये जिला स्थार पर हो चाये ब्लॉक स्थार पर हो हर महीने मीटिंग होना जाजमी है और जो पांच के पांच विदान सवाइब शेक्तर है नो कांडरिस कमिटी है उनकी बैठके उपर के निर्दिर्शों के अनुसार जिला कॉंडरिस कमेटी के अध्यक्ष में खुद इन सभी पांच ब्लोग कॉंडरिस कमेटीं की मीटिंगे लूंगा और उसमें हम जो हमरा फ्यूचर है प्रवेश्य में जो अपारे इलेक्शन होने जा रहे हैं विदानस करना वर उसके लिए एक सुचारू रनच निती हमने इन बैठकों में बनानी है और इन बैठकों में जो हमारे पदा दिखारी हैं और जो हमारे कारे करता है उनको द्वोतिंगा बंकनी है इस अपने प्ने क्षित्रों में कॉंग्रिस की मर्भूती के लिए काम करें। कि कि मार्ण इसमें अधि कारता वी यूफ स्थानूर। लिए जाएंगे एक तो यह था ben कि जो बाजपा की जन विरोधी नीतिया हैं और खास कर ते जो किसानों के विरोधी बाजपा का स्टैंड रहा है आप्र ज़कार का स्टैंड रहा है उसके बारे मैं एक हम ने तै किया है जो उपर से निदेश आए हैं कि हम चिला स्थपर भी उसके साथ साथ पद्यात्रा भी करेंगे उसके माध्यम से हम घर घर जाकर लोगों को इस सरकार की जन विरोधी नीतियां और इसकी नाकामियां घर घर तक उसकी सचाई को पहुंचाएंगे करें दो कि जिस दम से यह सकार परमट कर रही है चाहे हो केंदर की सरकार है चाहे हो कर दरिश की सरकार रहा हैं उस ब्रहम को हम दूर करने की कोशिश करेंगे और लोगों साधी कि फ़ादा करेंगे तो भीन mixture करेंकि एंगे अगले हमारे जो इलेक्शन है इसमें पाइदा दे सकें